हेलो बच्चों, हम शुरू करते हैं कक्षा तीन का ईवीएस का पहला पाठ, जिसका नाम है यह है मेरा परिवार। आपका भी परिवार है, सभी व्यक्तियों का किसी न किसी का छोटा, किसी न किसी का बड़ा परिवार होता है। तो आओ हम मिलकर इसको पढ़ें, आप मेरे पीछे पीछे पढ़ते रहेंगे इसको, ठीक है। तो आओ बच्चों मिलकर एक कविता गाते हैं। सबसे पहले हम एक कविता को देख लेते हैं जो हमारे ईवीएस के लेसन के अंदर दी गई है। यह कविता घर के बारे में है, प्यारा घर। कविता का नाम है प्यारा घर। तो शुरू करते हैं। अपना घर है सबको प्यारा, यह देता है हमें सहारा। माता पिता यहाँ पर रहते, कष्ट हमारे हित में सहते। राजा रानी कह बुलाते, बहुत प्यार से गले लगाते। चले यहाँ पर राज हमारा, अपना घर है प्यारा प्यारा। यानी कि हम जो अपने घर में हैं, रहते हैं, वह हमें सबसे प्यारा होता है। क्या होता है? सबसे प्यारा। और यह हमें सहारा मतलब आश्रय देता है। हमारे माता पिता जो यहीं पर रहते हैं और हमारे कष्ट जो होते हैं, कष्ट मतलब दुख, हमारे जो दुख होते हैं वह हमारे भले में सहते हैं, ठीक है। और हमें प्यार से वह राजा या रानी कहकर बुलाते हैं, ठीक है। अगर बेटा है तो राजा कहकर बुलाते हैं, अगर बेटी है तो रानी कहकर बुलाते हैं। तो बहुत प्यार से गले लगाते, यानी कि वह बड़े प्यार से हमें गले लगाते हैं। और यहाँ घर पर हमारा राज चलता है, यानी कि हम जो भी चीज़ें मांगते हैं वह हमें उसी से मिल जाती है। हमें अपना घर सबसे प्यारा है, ठीक है। तो यह पोइम जो यहीं पर समाप्त होती है। उसके बाद हम देख लेते हैं इसके आगे क्या लिखा है, वो हम पढ़ लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर यह घर का चित्र दिखाई दे रहा है, ठीक है। बहुत प्यारा घर है। आपको क्या करना है, यहाँ पे ये देखो क्या लिखा है, तुम्हें यह कविता कैसी लगी। आपको लिखना है कि हमें यह कविता कैसी लगी। तुम्हें अपना घर अच्छा क्यों लगता है। आपको बताना है कि आपको अपना घर अच्छा क्यों लगता है, क्योंकि हम सबको अपना घर प्यारा लगता है, क्योंकि यह हमें सहारा देता है और इसमें हमारे माता-पिता रहते हैं, इसलिए हमें अपना घर अच्छा लगता है।
सामने दिए गए चित्र में अपने घर के सदस्यों के नाम, ठीक है, तो जितने भी घर के अंदर आपके परिवार के अंदर सदस्य हैं उनका नाम, उनसे तुम्हारा क्या रिश्ता है, यानी कि आपसे क्या संबंध है, वो यहाँ पर हमें लिखने हैं, ठीक है। जैसे घर के सदस्यों के नाम है, मान लो आपका ही नाम ले लेते हैं हम, मान लो आपका नाम है मुन्नी, क्या नाम है? मुन्नी, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे स्वयं, ठीक है, कि यह मैं खुद हूँ, ठीक है। तो आगे जैसे आपके पापा का नाम या आपकी मम्मी का नाम, मान लो आपकी मम्मी का नाम है रेखा, क्या नाम है? रेखा। तो यहाँ पे हम लिख देंगे रेखा और यहाँ पे हम लिख देंगे उनसे क्या रिश्ता है आपका, वो क्या है आपकी माँ, तो यहाँ पे हम लिख देंगे माँ, ठीक है। तो इस प्रकार यह हमारा जो प्रश्न है वो पूरा हो जाएगा। ये आपने इसको स्वयं करना है। आगे है इसमें बात परिवारों की, ठीक है। परिवार यानी कि फैमिली के बारे में इसमें बताया गया है। आप यहाँ पे दो चित्र दिखाई आपको दे रहे हैं, दे रहे हैं ना? हाँ, इसमें क्या है, एक तो है आशा का परिवार, किसका परिवार है? आशा का परिवार है। और एक तरफ है शिवानी का परिवार, किसका परिवार है? शिवानी का, ठीक है। इन जो दोनों प्रकार के परिवार है इसमें आपको कुछ भिन्नताएं नजर आ रही है। एक परिवार छोटा परिवार दिखाई दे रहा है और एक परिवार बड़ा परिवार दिखाई दे रहा है, है ना। अच्छा, अगर हम आशा के परिवार को देखें, आशा का परिवार है ये, इसमें कितने सदस्य हैं? एक, दो, तीन, चार, ठीक है। आशा के परिवार में कितने सदस्य हैं? चार सदस्य हैं। और अगर हम देखें, अ, शिवानी के परिवार में तो उनके सदस्य कितने हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और नौ। तो शिवानी के परिवार में कितने सदस्य हैं? नौ। शिवानी के परिवार के सदस्यों की संख्या आशा के परिवार के सदस्यों की संख्या से ज़्यादा है, है ना। तो आइए हम इस परिवार के बारे में और जानते हैं।
आशा तीसरी कक्षा में पढ़ती है। कौन सी कक्षा में पढ़ती है आशा? तीसरी कक्षा में। उसके परिवार में माँ पिताजी, एक छोटी बहन है। हमें चित्र में दिखाई दे रहा है, यह जो आशा है इसकी एक छोटी बहन है, इसके पिताजी और इसकी माताजी। इस परिवार में सिर्फ चार ही सदस्य हैं। शिवानी ने बताया, जो उसकी सहेली है, कौन है? शिवानी। उसकी सहेली शिवानी ने बताया कि उसके परिवार में दादा दादी, मम्मी पापा, चाचा चाची और एक बहन और एक भाई है, है ना। देखो उसके परिवार में, शिवानी के परिवार में उनके दादाजी हैं, उनकी दादी जी हैं, ठीक है, उनकी जो मम्मी हैं, उनके पापा हैं, है ना, उनके चाचा जी हैं, उनकी चाची जी हैं, ठीक है, और उनकी एक क्या है, छोटी बहन है और एक भाई है, और यहाँ पर खड़ी है वो है शिवानी, ठीक है। तो शिवानी के परिवार के जो सदस्य हैं वो कुल नौ सदस्य हैं और जो आशा है उसके परिवार में कुल मिला के चार सदस्य हैं। इन्होंने पूछा है कि आशा के परिवार में कौन-कौन है। तो आपने देखा है ना, आशा के परिवार में कौन-कौन है? आशा, आशा के माता-पिता और उसकी छोटी बहन। ये आशा का परिवार है, इसमें ये सदस्य दिए गए हैं। शिवानी के परिवार में ऐसे कौन से सदस्य हैं जो आशा के परिवार में नहीं हैं? अब हमने देखा कि आशा के परिवार में सिर्फ चार सदस्य हैं और जो उसकी शिवानी है उसके परिवार के सदस्य की संख्या नौ है। तो शिवानी जो है आशा के परिवार में नहीं है, ना शिवानी के दादाजी हैं, चाचा चाची और उसका भाई। तो आशा के परिवार में कौन कौन से सदस्य नहीं है? शिवानी नहीं है, शिवानी के दादाजी हैं, ठीक है। जो आशा के परिवार में जो नहीं है वो है दादा दादी, चाचा चाची और भाई, ठीक है। तो पांच सदस्य ऐसे हैं जो उसके परिवार में नहीं है। कौन कौन है? दादा दादी, चाचा चाची और भाई, ठीक है।
बन गई आपकी वीडियो।
आज आशा बहुत खुश है। क्या है आशा आज? आशा आज बहुत खुश है। ऐसा क्यों है? वह अपने परिवार के साथ गांव में दिवाली मनाने जा रही है।
ठीक है, कहाँ जा रही है वह? वह अपने गांव के अंदर दिवाली, यानी कि अपने जो अब शहर में रह रही है वह, ठीक है, शहर के बाद वह अपने गांव में जा रही है और कौन सा त्यौहार मनाने जा रही है वह? दिवाली का त्यौहार। गांव में उसके दादा दादी, ताऊ ताई व उनका बेटा वैभव और बेटी मोना रहते हैं। कौन कौन रहता है? जो आशा जो है उसका परिवार शहर में रहता है, ठीक है, वहाँ पर उसका परि, उसके परिवार में सिर्फ चार सदस्य थे, लेकिन जैसे ही वह गांव में जाती है, गांव में क्या है, उनके कौन कौन रहता है गांव में? दादा दादी जी वहाँ रहते हैं, उनके ताऊ ताई जी वहाँ रहते हैं, और उनके ताऊ ताई का जो लड़का है, ठीक है, उसका नाम है वैभव, वह वहीं रहता है, और जो उसका लड़का बेटी है उसका नाम है मोना, वह भी गांव में ही रहते हैं। तो हम यहाँ देखते हैं कि आशा का परिवार था वो एक छोटा परिवार था शहर में, हम उसको एकल परिवार कहते हैं। क्या कहते हैं? एकल परिवार। और जो हमने शिवानी का जो देखा था उसके अंदर नौ सदस्य थे, उसके अंदर सदस्य ज़्यादा थे, तो वह कहलाता है संयुक्त परिवार, जिसमें माँ, पिताजी, भाई बहन के अलावा और भी सदस्य रहते हैं, जैसे दादा दादी, ताऊ ताई, चाचा चाची और भी अन्य सदस्य रहते हैं, बुआ जी रहती हैं, तो वह संयुक्त परिवार कहलाता है। तो अगर यह शिवानी की जगह अब आशा जो अपने गांव में आ रही है, यहाँ पर भी देखें तो उनके परिवार में दादा दादी, ताऊ ताई, वैभव है ना, जो उनके ताऊ का लड़का है, बेटी है मोना, वो रहते हैं, तो यहाँ पर भी वह उनका संयुक्त परिवार गांव में रहता है। ठीक है, आशा का परिवार जब गांव पहुंचा तो सब खुश हो गए, सभी ने बड़ों के पैर छुए। ठीक है, यह बहुत अच्छी आदत है, एक संस्कार है ये अच्छे कि यदि हमें कोई अपना परिवार का या कोई बड़ा मिलता है तो हमें उसके पाँव छूने चाहिए, वह हमें अच्छे आशीर्वाद देते हैं। ठीक है, आशा को दादी ने प्यार से गले लगाया। ठीक है, किसने लगाया? दादी ने, और कहा, मेरी प्यारी बेबी, मैं तो तुमसे बहुत दिनों बाद मिल रही हूँ। ठीक है, तो आशा को उसकी दादी प्यार से किस नाम से बुलाती हैं? बेबी। किस नाम से बुलाती हैं? वह बेबी नाम से आशा को बुलाती है। तो यह जो पाठ था हमारा, यहीं पर इसका जो एक पोर्शन है वो समाप्त होता है। अगला पाठ हम अगले वीडियो में करेंगे। ठीक है, तब तक के लिए बाय बाय।